हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVedu tube में। तो दोस्तों आज हमारे पास एक क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से चैप्टर वन नंबर सिस्टम से लिया गया है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी कोई क्वेरीज है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे राइट कर सकते हैं। चलिए फिर देखते हैं क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। Express 0.0032 upper bar, ये जो अपर बार है ये थ्री टू के ऊपर है, यानी कि थ्री टू थ्री टू जो है वो रिपीट होगा। In the form of p upon q where p and q are integers and q is not equal to zero. तो ये क्वेश्चन हमें दिया गया है। तो देखो सॉल्यूशन करेंगे हम यहाँ पर। Solution, let x is equal to zero point zero zero three two three two, ठीक है। एक और ले लेते हैं थ्री टू। अब हमने इसको क्या मान लिया, x की वैल्यू ये है। अब क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। On multiplying by hundred on both side we get, देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, on multiply by hundred on both side, हम दोनों तरफ हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब इधर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हंड्रेड एक्स, और जब इधर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला जो डेसिमल होगा वो यहाँ चला आएगा। तो देखो जब ये वाला डेसिमल ऐसे हो जाएगा zero zero point three two three two three two, तो भैया आगे जीरो का कोई मतलब होता नहीं है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा zero point three two three two three two, ये हम इक्वेशन वन मान लेते हैं। Similarly on multiplying by ten thousand on both side we get, देखो similarly on multiplying by ten thousand on both side we get, अब देखो इधर टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कराएँगे तो कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड एक्स, कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड एक्स। और जब इधर टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कराएँगे तो देखो टेन थाउजेंड में one two three four zero होते हैं, मतलब डेसिमल जो होगा वो फोर जीरो राइट साइड में चला जाएगा, डेसिमल यहाँ आ जाएगा, ठीक है, कहाँ आ जाएगा यहाँ पर। तो तो फिर इसको ऐसे राइट कर लेंगे thirty two point thirty two thirty two. Okay, ये हमारा इक्वेशन टू हो जाएगा। On subtracting, on subtracting equation one from equation two we have, अब देखो हमारे पास इक्वेशन टू ये है और इक्वेशन वन ये है, हमें टू में से वन को माइनस करना है, मतलब टू को हम ऊपर राइट करेंगे तो ये हो जाएगा ten thousand x is equal to thirty two point thirty two thirty two, और यहाँ पे राइट करेंगे हम हंड्रेड एक्स, तो ये हो जाएगा hundred x is equal to zero point three two three two. Okay, अब सब्ट्रैक्शन करेंगे तो देखो two minus two zero, three minus three zero, two minus two zero, three minus three zero, और यहाँ पर हो जाएगा थर्टी टू। तो जीरो आखिरी में लिखने की जरूरत है नहीं, इधर हो जाएगा देखो zero minus zero zero, zero minus zero zero, zero में से वन माइनस होगा नहीं तो जाके कैरी ले लेगा, हो जाएगा ten, ten minus one nine, और ये भी हो जाएगा नाइन, और ये हो जाएगा एक्स, तो कितना हो जाएगा nine thousand nine hundred x is equal to thirty two. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा सब्ट्रैक्शन आ जाएगा। अब आगे क्या करेंगे वो देख लो। देखो ये थर्टी टू है और ये नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड जो है एक्स के मल्टीपल में है। अब ये इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो ये ऐसे हो जाएगा thirty two upon nine thousand nine hundred. अब इसे हम टू से डिवाइड कर सकते हैं, तो देखो टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, और इसे डिवाइड करेंगे टू फोर जा एट, टू नाइन जा एटीन, टू फाइव जा टेन, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा sixteen upon four thousand nine hundred fifty. इसे फर्दर टू से डिवाइड करेंगे तो देखो टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन। तो फाइनली हमारा आंसर कितना आ गया, हमारा आंसर आ गया x is equal to eight upon two thousand four hundred seventy five. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।